Pal Pal News के प्राइम टाइम में आप सबका खैर मकदम है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. हमास और इजरायली सैनिकों के बीच जो झड़पें सामने आ रही हैं वो यकीनन अच्छे संकेत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इजराइल की आतंकी सैनिकों को और इजराइल के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu को यह लगता था कि वो जो कुछ भी करेंगे वो कोई भी उसके ऊपर एक्शन नहीं लेगा, पर वो जब तक फिलिस्तीनियों के ऊपर जुल्म ढा रहे थे हर कोई इसकी कड़ी मजम्मत कर रहा था। पर इस बार जो हरकत को जाते जाते Benjamin Netanyahu ने अंजाम दिया है उसकी हर कोई अब जो है कड़ी निंदा कर रहा है। खासतौर पर जब अल अक्सा मस्जिद के अंदर घुस करके फिलिस्तीनी नमाजियों के ऊपर ग्रेनेड फेंके गए, बम फेंके गए, गोलियां बरसाई गई, तमाम जो तस्वीरें सोशल मीडिया के जरिए सामने आई, हर किसी ने उस दिन इजराइल के आतंक का वो चेहरा देखा जिस आतंक के लिए इजराइल हमेशा जाना जाता रहा है। और इसकी जो सबसे पहले प्रतिक्रिया आई वो थी यूएन की, और यूएन की प्रतिक्रिया के बाद जो है तमाम अरब ममालिक जो हैं खुल करके इजराइल के बारे में बोलते हुए नजर आ रहे हैं। जहां तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगन ने भी अपना बयान दिया, तो वहीं हमने देखा कि सऊदी अरब की तरफ से भी कड़ी प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। क्या कुछ मुस्लिम देश मिलकर के एक कड़ा कदम उठाने वाले हैं, क्योंकि जिस बात का डर था वो बात अब बढ़ चुकी है और कई ज्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि इजराइल को फिलिस्तीनियों के जरिए ये जवाब मिलेगा इसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। और अब तक फिलिस्तीन की फौज जो है हमास, उसके जरिए एक हजार मिसाइलें जो हैं वो दागी जा चुकी हैं फिलिस्तीनियों द्वारा इजराइल के ऊपर, और अब ये जो जंग है वो युद्ध की तरफ बढ़ चुकी है। और जब ये युद्ध की तरफ बढ़ी है तो Emergency मीटिंग जो है वो OIC द्वारा बुलाई गई है। OIC ने साफ तौर पर कहा है जो लोग OIC के जुड़े हुए तमाम मेंबर हैं उन्हें इजराइल के द्वारा की गई इस घटना को लेकर के एक वर्चुअल मीटिंग बुलाई है, जिसमें आपातकाल बैठक बोली गई है कि कुछ ही घंटों के अंदर ये मीटिंग होनी चाहिए, जिसका सऊदी अरब ने आह्वान किया है और कहा है कि अब कुछ बड़ा कदम उठाना पड़ेगा। उस बड़े कदम में उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जिस तरीके से अल हरम और अल अक्सा मस्जिद के अंदर और अल शरीफ के अंदर घुस करके इजरायली सैनिकों ने अपने आतंक को अंजाम दिया है। अब उसका जवाब देने का वक्त आ गया है। और OIC के इस बयान के बाद जो है वो मुस्लिम देश पूरी तरीके से सचेत हो गए हैं और इस बयान के बाद जो है Benjamin Netanyahu की नींदें उड़ गई हैं। और इनकी नींदें इसलिए उड़ी हैं क्योंकि तमाम मुस्लिम देशों की तरफ से जो प्रतिक्रिया आ रही है वो बड़े ही सख्त लहजों में है। और सख्त लहजों में इसलिए भी है क्योंकि जिन मुस्लिम देशों के साथ इजराइल ने अपने संबंध बनाए थे, अब वो लोग अपने संबंध इजराइल के साथ खत्म करते हुए नजर आ रहे हैं। आखिरकार मुस्लिम देशों की तरफ से क्या-क्या प्रतिक्रिया आई है, एक बार इस पर भी नजर डाल लीजिए।
इजराइल और फिलिस्तीनियों के हथियारबंद इस्लामिक चरमपंथी संगठन हमास के बीच टकराव बढ़ता जा रहा है। मंगलवार को हमास ने कहा कि इजराइल ने यरूशलेम और अल अक्सा में उकसाने वाला काम किया है और इसकी आग गाजा तक पहुंच गई है। समाचार एजेंसी राइटर्स के अनुसार हमास ने कहा कि टकराव बढ़ने का जो भी अंजाम होगा उसकी जिम्मेदारी इजराइल की होगी। दूसरी तरफ इजराइल प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu ने कहा कि हमास को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। हमास के नेता इस्माइल हानिया ने टेलीविजन पर प्रसारित अपने भाषण में कहा, कतर, मिस्र और संयुक्त राष्ट्र ने हमसे संपर्क कर शांति की अपील की है, लेकिन हमने इजराइल को संदेश दिया है कि अगर वे टकराव चाहते हैं तो हम तैयार हैं और अगर वे इसे रोकना चाहते हैं तो भी हम तैयार हैं। इससे पहले इजराइल प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu ने गाजा पट्टी में फलस्तीनी हथियारबंद समूहों को चेतावनी देते हुए कहा था कि भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। सोमवार को इजराइल में उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध की बरसी की छुट्टी थी और इसी दिन हमास ने यरूशलेम के बाहरी इलाकों में रॉकेट दाग दिए थे। उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध में इजराइल ने पूर्वी यरूशलेम को अपने नियंत्रण में लिया था। हमास के रॉकेट हमले बाद ही इजराइल पीएम ने कहा था कि हमास और इजराइल जिहाद को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। पिछले हफ्ते शुक्रवार की रात यरूशलेम की अल अक्सा मस्जिद में फलस्तीनियों और इजरायली सुरक्षा बलों के बीच हिंसक झड़पें हुई थी। इसके बाद शनिवार और रविवार रात भी अल अक्सा मस्जिद में हिंसक झड़पें होती रही। सोशल मीडिया पर अल अक्सा मस्जिद के भीतर इजरायली सुरक्षा बलों की कार्रवाई की तस्वीर शेयर की जाने लगी। इसके बाद इस्लामिक देशों की तीखी प्रतिक्रिया आई है। इजराइल रमजान के पवित्र महीने में अल अक्सा मस्जिद के भीतर नमाज अदा करने गए लोगों पर हमला कर रहा था। सऊदी अरब, तुर्की, ईरान, पाकिस्तान, कुवैत और खाड़ी के कई देशों ने इजराइल की खुलकर निंदा की। सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने यरूशलेम से फलस्तीनी परिवारों के निकलने की इजरायली योजना को खारिज कर दिया है।
सऊदी अरब जो है पूरी तरीके से इजराइल को लेकर के सख्त हो चुका है। मंगलवार को सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने इजराइल की निंदा करते हुए अपने बयान में कहा कि अल अक्सा मस्जिद की पवित्रता और नमाजियों पर इजरायली आक्रमणकारियों बलों ने खुला हमला किया है। सऊदी अरब ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से अपील की है कि इस टकराव के लिए इजराइल को जिम्मेदार ठहराया जाए और तत्काल इसे रोका जाए। सऊदी अरब ने कहा कि इस टकराव में अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन हो रहा है। सऊदी अरब ने विदेश मंत्रालय से कहा कि सऊदी अरब फिलिस्तीनियों के साथ खड़ा है। हम फिलिस्तीन में हर तरह के कब्जे को खत्म करने का समर्थन करते हैं। हमारा मानना है कि इस समस्या का समाधान तभी होगा जब फिलिस्तीनियों को उन्नीस सौ सड़सठ की सीमा के तहत उनका एक स्वतंत्र मुल्क होगा, जिसकी राजधानी पूर्वी यरूशलेम होगी। वे अंतर्राष्ट्रीय प्रस्ताव और अरब शांति समझौते के तहत ही है। सोमवार को इजरायली सुरक्षा बलों की कार्रवाई में दर्जनों फलस्तीनी जख्मी हो गए थे। इजरायली सुरक्षा बलों ने तब फलस्तीनी प्रदर्शनकारियों के खिलाफ रबड़ बुलेट का इस्तेमाल किया था। बाद में ये टकराव रॉकेट और हवाई हमले तक पहुंच गया है। इस टकराव में अब तक 28 फलस्तीनियों और 3 इजरायली नागरिकों की मौत हुई है। इस पर मुस्लिम वर्ल्ड लीग में मंगलवार को मुस्लिम वर्ल्ड लीग ने भी अल अक्सा मस्जिद में हमले की निंदा की। सऊदी प्रेस एजेंसी के अनुसार मुस्लिम वर्ल्ड लीग ने इस टकराव और इजरायली सुरक्षा बलों की कार्रवाई की कड़ी निंदा की। एसपीए के अनुसार मुस्लिम लीग ने कहा कि इजरायली कार्रवाई फलस्तीनियों के अधिकार और उनकी मर्यादा पर हमला है। वर्ल्ड मुस्लिम लीग ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से फलस्तीनियों के अधिकार की रक्षा करने की अपील की है। वर्ल्ड मुस्लिम लीग ने कहा कि फलस्तीनियों के धार्मिक अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए और उनके खिलाफ हर तरह की हिंसा थमनी चाहिए। तो वहीं तुर्की के राष्ट्रपति रसेप तैयब एर्दोगन ने मंगलवार को अल अक्सा मस्जिद के पास हिंसक झड़प और फलस्तीनियों के अधिकारों को लेकर कई इस्लामिक देशों के प्रमुखों को फोन किया। अर्दोगन ने मलेशिया, जॉर्डन, कुवैत के राष्ट्र प्रमुखों और हमास के राजनीतिक ब्यूरो प्रमुख से इजराइल को लेकर बात की। तुर्की के राष्ट्रपति कार्यालय से जारी एक बयान में कहा गया है कि अर्दोगान ने हमास के राजनीति ब्यूरो प्रमुख इस्माइल हानिया से बात की। राष्ट्रपति अर्दोगन ने कहा कि अल अक्सा मस्जिद पर इजरायली हमला आतंकी कार्रवाई है। राष्ट्रपति अर्दोगान ने कहा कि इस्माइल से बातचीत में कहा कि ये हमला न केवल मुसलमानों पर है बल्कि पूरी मानवता पर है। अर्दोगान ने इजरायली कब्जे और उनके आतंक रोकने के लिए पूरी दुनिया को एक करने की हर संभव कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले इस्लामिक देशों को एकजुट करने की जरूरत है। अर्दोगान ने कहा कि फलस्तीन भाई बहनों की रक्षा के लिए तुर्की हर कदम उठाएगा। अर्दोगान ने कहा कि जो देश इजराइल जुल्म के खिलाफ चुप है, वे भी अप्रत्यक्ष रूप से इसका समर्थन कर रहे हैं। मैं पूरी दुनिया और खास करके इस्लामिक दुनिया से अपील करता हूं कि वे इजराइल हमले के खिलाफ एकजुट हो जाएं। हमें अब प्रभावी कदम उठाने की जरूरत है। तुर्की ने पूरे मामले को लेकर अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के समक्ष आवश्यक कदम उठाना शुरू कर दिया है। मैं इस मामले में संयुक्त राष्ट्र ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन से कदम उठाने की अपील करता हूं। एर्दोगन ने कहा कि इस मामले में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा को तत्काल कहना चाहिए कि इजराइल कार्रवाई रोके। ये दुनिया सुरक्षा परिषद के पांच देशों तक सीमित नहीं है। मेरा मानना है कि ऐसी स्थिति में जिम्मेदार अंतर्राष्ट्रीय संगठन चुप नहीं रह सकता। तो वहीं पाकिस्तान भी पूरे मामले पर इजराइल की खुलकर आलोचना कर रहा है। मंगलवार को पाकिस्तान विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने ट्वीट कर कहा, मैंने अपने भाई तुर्की के विदेश मंत्री से फलस्तीनियों के साथ हो रहे अन्याय को लेकर फोन पर बात की। तुर्की ने पूरे मामले पर OIC और यूएन की बैठक बुलाने का समर्थन किया। इस्लाम के पहले किबला मस्जिद अल अक्सा में उपद्रव और बच्चों की हत्या के साथ जबरन खाली कराया जाना अस्वीकार्य है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने भी बुधवार को ट्वीट कर फिलिस्तीनियों का समर्थन किया। अपने ट्वीट में उन्होंने एक फोटो शेयर की और कहा कि जिस पर अमेरिका के माने जाने चिंतक नॉम चॉम्स्की की तस्वीर है और उनके नाम से एक कोट लिखा है। इस कोट में लिखा है कि तुम मेरा पानी ले लो, मेरे पेड़ों को जला दो, मेरे घरों को तबाह कर दो, नौकरियां छीन लो, मां की हत्या कर दो, मेरे देश में धमाके करो, हमें भूखा रखो, अपमानित करो, लेकिन हमें इन सब के बदले एक रॉकेट दागने के लिए दोषी ठहराओगे। वहीं मंगलवार को पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के शिक्षा मंत्री मुराद रास ने एक भड़काऊ ट्वीट किया था। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा था, ये हैरान करने वाला है कि इजराइल वाले हथियारों से लैस रहते हैं, जबकि फलस्तीनी दशकों से पत्थर का इस्तेमाल करते रहे हैं। फलस्तीनियों को मदद में जो पैसे मिलते हैं वे कहां चले जाते हैं? वे अपनी रक्षा के लिए बंदूक भी क्यों नहीं खरीदते हैं? इन पर कब से बम फेंके जा रहे हैं और गोली मारी जा रही है, पर 2021 में भी पत्थर चल रहा है। इसी के साथ साथ बहरीन और यूएई ने भी इजराइल की कड़ी निंदा की और कहा कि पूरे मामले पर उसकी नजर बनी हुई है। दोनों देशों ने कहा कि तत्काल हिंसा रोकी जाए ताकि टकराव के बढ़ते दायरे को नियंत्रण किया जा सके। यूएई के विदेश मंत्रालय ने कहा कि इजराइल टकराव रोकने की जिम्मेदारी ले, वो हमला बंद करे ताकि तनाव को काबू में किया जा सके।
यरूशलेम की ऐतिहासिक पहचान को भी सुरक्षित रखने की जरूरत है। बहरीन और यूएई ने इजराइल से पिछले साल राजनयिक रिश्ते कायम करने की घोषणा की थी। अब तक इन देशों ने इजराइल को मान्यता नहीं दी थी। ट्रंप प्रशासन ने ऐसा करने का दबाव सऊदी अरब पर भी डाला था, लेकिन सऊदी अरब ने इजराइल के साथ राजनयिक रिश्ता कायम करने से इनकार कर दिया था। पाकिस्तान का भी इजराइल से राजनीतिक रिश्ता नहीं है, जबकि तुर्की का है। Bureau report, Pal Pal news.
तो दोस्तों, आपने देखा कि OIC ने Emergency मीटिंग बुलाई है, जिस मीटिंग में साफ तौर पर कहा गया है कि इजराइल के आतंक के ऊपर जो है अब कड़ा एक्शन लेने की जरूरत है। कुछ ही घंटों में ये मीटिंग होगी। मीटिंग के जरिए जो भी बातें आएंगी उसे लेकर के मैं आप लोगों के सामने जुड़ूंगा। पर इस मीटिंग में तमाम देश जो हैं, मुस्लिम देश, वो शामिल होने वाले हैं। अब देखने वाला बात यह होगा कि आखिरकार क्या कड़ा कदम उठाया जा सकता है OIC के लिए, OIC के जरिए इजराइल के ऊपर। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।